Dear class, now today we are going to study about the major alliances as you are looking to the board कि भारत में multi-party system adopt प्या गया है और इस multi-party system में ऐसा जो major alliance किया गया है जो सबसे बड़ी party है अब हम लोग बाते करें तो एक बीज़ेपी आता है और दूसरा प्राइस आता है बीज़ेपी का और कॉझरेश का एक alliance है तो जो बीज़ेपी के पिचार धारा से सहमत है जो भी कॉल्टिकल पाटिश वो बीज़ेपी के साथ है और जो कॉझरेश की पिचार धारा से सहमत है वो कॉझरेश के साथ है और जो पॉलिटिकल पार्टिश किसी पिचार धारा से सहमत नहीं है वो एक थर्ट मेंट बनाके रखा है तीसी पार्टी तीसी महा पार्टी के रोगों को कह सकते है एक रुटिकल पार्टी जो बहुत सारी पार्टिकल पार्टी पॉलिक रखे एक साथ हाथ मिलाते हैं और उनका पर्पस होता है यह साथ चुनाव करता एक छक्ति निशी एक अंब्रेला तो उसको अंगों यह कहते हैं ऐसे पार्टी जो एक साथ मिल करते चुनाव करता है वैसे पार्टी चुनाव करता है और दो मेंजर अलाइस है एक NDA नाशनल देमोप्रेटिक अलाइस और दूसका है UPA यूनाइट प्रोग्रेसिव अलाइस देमोप्रेटिक अलाइस नाशनल देमोप्रेटिक अलाइस है और दो मेंजर अलाइस है और जो बच गया है जो बच गिए फिक कंवरतिक है ऑसम आट यू देमोप्रेटिक अजासल वो गया है कि जिदरे की धिर्स है तेमोगेटी करू लेट वहाँ पर एक तरह पार्टी सिस्टम डबड़ दिया है जैसे कहीं पर शिक्न पार्टी सिस्टम है कहीं पर द्यूवल पार्टी सिस्टम है तो कहीं पर मल्भी पार्टी सिस्टम है कि इंडिया में सोचल और जोगर्विनल डावर्शिटीज है, सोचल में कास्ट आ जाता है और जोगर्विकल में कहीं मांटें आता है, कहीं प्रेक्व आता है, कहीं डेगर्ट आता है, कहीं देगर्ट आता है, कहीं गॉस्टल अरिया आता है, तो यह सारी डावर्ची के वज़र से इंडिया में एक separation होता है, एक group form होता है, इसने इंडिया में multi party systems adopt दिया गया है. तो इस multi party system में मैंने ही भी आपको बताया, लगबख 750 political parties are registered in the election commission of India, in the office of election commission of India, which is situated at Dallas, यह एकास, in these 750 political parties, some are national parties and some are regional parties, तो किसी party को national party ये किसी party को regional party का दरजा कैसे दिया जाता है, तो election commission of India ये गयार्जान इस्यूप किया है, कि जो political parties, 6% वो लोग सभा में लाएगा, या कम से कम charge sheets, charge sheets में उसका अभीपत्र होगा, इसी state elections में, तो ऐसे parties को national party का दरजा दिया जाएगा, ये क्या है, country-wide parties है, ये क्या है, country-wide parties है, उने प्रेश में, उने बहाँ प्रेश में, इस party का ये अपनी प्रचान है, और इसका अपना इन वड़की दिया है, जो राष्टे हिन की बुद्दा होगी है, वैसे सारे topics, जो नेजन से रिलिएगा, उसके उपर ये parties साम करता है, ये एक राष्ट को मजबूत, सु वबस में, सु संगड़े, सु दिल्ब मनाता है, और एक्जाम्पल, बार्तिया जिन्दा पार्टे का ले लो, इसे भी जो आज प्रेशेंट आए जिसकी government है, बार्तिया जिन्दा पार्टे का एक्जाम्पल ह इंड्रे नैसनल कामेस आप ले लोग, वो भी नैसनल पार्टे का एक्जाम्पल है, एक पार्टी जो किसी पी लोग सवा, लोग सवा में कितने शीट्स होता है, लोग सवा में 545 सीट्स है, और इस 545 सीट्स में, जितने भी वोटर्स बोट डाले है, जेनरल एलेक्शन की बात में कर दाओं लोग सभाएगी और उस पोटल वोट में 6% वोट जिस कॉलिटिकल पार्टी इसको आएगा उसको नेशनल कॉलिटिकल पार्टी का दरज़ दिया जाएगा इसके अलावा कहता है कि अगर असेंगलिटिकल का दरज़े जाएगा जेस्यट की बात मकि लेक्शन की दोत अटोड है कोई कालिटिकल पार्टी चार सीट लाता है and the grid entities pacin in the road ship लोग्सभा में चार सीठ जीतना दो ऐसे ‎क को भी हमलोग नेशनल पार्टी के रूपे रिख जीनटा पार्टी तो नेशनल पार्टी के न्डॉप में हम कही सकते हैं कमांवन आ जीनता पार्टी इंडिया नेशनल दर्पार्वरइस बहुत दर समाजवाजी पार्टी, CPI, CPM और भी बहुत तारी पार्टीज है जिसकों अंगर नेस्टल पार्टी क्या सेक्ट है Dear Class, हम लोग ने देखा कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज को किस आधार पे नेस्टल पार्टी का द्रज़ा दिया जाता है इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है रिजनल पार्टीज और स्टेट पार्टीज As we are looking on the board, we are class, स्टेट पार्टीज पार्टीज पार्टीज, सनृता पार्टीज, राष्ट्री गंधासल have national political organizations with units in seven states, जैसा कि इसे सारी पार्टी स्टेट ले श्टार्ट हुआ था, लेकिन इसका expansion हुआ और आज इसकी आइडेटिटीज एक national popular organization की हूँ में हो रहा है, जिसमें समाजवादी पार्टी, संटा पार्टी, राष्ट्रे जंदा दल ये सारे आजाते हैं और सम अफ इस पार्टी, लाइक भीजू दल पार्ट, स्टिम देमोमेटिक फ्रंट, इसकी देमोमेटिक फ्रंट, और वीजू दल फ्रंट, इनको state party को की रूम में रिकुमनाइसेशन मिला हुआ है, और consistent about their state identities, a party that secure at least 6% of the total vote in election of state legislative assembly, कोई भी state assembly election मिल, अगर किसी भी party को total 6% vote आता है, वही वाला concept है कि जब national level elections होता है, parliamentary election होता है, लोग सुर्वाद के लिए, तो वहाँ किसी भी political party को कर 6% आता है, तो हम उसको राश्टिय पार्टी का, national parties का दर्जा देते हैं, और जब सेम चीज़, जब state level elections होता है, और किसी भी party को पूरे state में 6% का vote आता है, state election में, state legislative election में 6% का vote आता है, तो उसको अम लोग regional party या state party का दर्जा देते हैं, तो यह यह, as we are looking at party, that secure at least 6% of mortal goal in, and elections of state legislative assembly, and win at least 2 seats, या फिर, वो कम ते कम 2 seats जीते हैं, वोग भी पूर्टोला parties, अगर 2 MLS है, MLS अगर member of state legislature, तो state election में MLS चुड़े जाता है, और जो ब्रैस्टोलाशन, लोग समद के elections होता है, तो वहाँ पे हम लोग NPs को चुड़ते हैं, और फात member of parliament, तो 2 MP, किसी भी state में, किसी भी political parties को मिलता है, किसी party में, तो उसको regional parties के state party का दर्शा दिया जाता है, तो dear class, यह concept बिल्कुल के लिए हो गया, कि किस आधार में national party और किस आधार में state party का दर्शा दिया जाता है, dear class, as we are looking on the go, over the last three decades, the staff of state parties has expanded, और था जब इस वर्सों में, जो political party है, किसी भी बड़ी से बड़ी party को complete maturity, government को form करने के लिए नहीं भूपाए, और था, as we are aware the concept, कि किसी भी government को form करने के लिए, चैवल, center comment form कर रहे हैं, या state comment form कर रहे हैं, concept यह है, कि चैवलोग सभा हो, या state legislative का assembly हो, उसका जो भी strength है, उसे strength को अंतर two से divide करते हैं, और उसे plus one कर देते हैं, अब इतनी seats, जो भी line up, वही government form कर सकता है, तो last three decades, मैं अभी के election की बात नहीं कर रहाता। प्रेजेंट time में election, इसे पहला election, एक a stable government इंडिया पर धिया है, जेकि BJP government अभी running government है, but I am telling you, before the BJP government, पिछले 30 साल से, एक military सक्कार बन रही थी, एक coalition government बन रहा था, किसी भी political parties को, national political parties को, फूरी बंबत नहीं मिल रही थी, ताकि वह government form कर सके, उसे हर भख state parties से, सेयोग लिना भूरा, they need cooperation from the state parties, तो state party का स्थिल तो बढ़ा, उसका expansion हुआ, no national party is able to secure on its own penalty in the low saba. As a result, परिणाम के हुआ, national parties compete to form alliance with the state parties. पिछले 30 स्कॉर्फों से भारत की है, इंडिया के political system की है, और इस period में, जब एक alliance government form होती है, तो वो एक Greek government होती है, alliance government एक Greek government होती है, तंजोर सरकार होती है, वो अपरी tension पुरी नहीं कर पाती है, वो एक major decision ही ले पाती है, और हमेशा situation tense होता है, law and order properly उड़े country में implement नहीं होते है, ऐसे situation में, लेकि जब stable government आती है, फुल maturity में government आती है, तो वो एक major decision नहीं सकती है, वो line order में लेकितर कमांड कर सकती है, और जब लोई नहीं बिल्कुर stable होता है, smooth होता है, तभी development society का हिस्सा होता है, चैस्टेट का हिस्सा होता है, चैनों कह सकते कि guarantee का हिस्सा होता है, तो here what's condition tha, यसरी का यासा है लाज three decades, जब लोगांडोः का data, उस्में और state parties, जब handful by nous, political parties in our country, now next point we are looking at, political parties in our country are facing several challenges अब हम अब यह पढ़ेगें कि political parties कोई से problem को face कर रहे हैं is the political parties को बहुशनारे problem को face 3 he आ रहे हैं जासे सब बड़ी problem हम अब देख रहे हैं यही lack of internal democracy within the party किसी भी party में lack of internal democracy है प्याड़े बच्चो इस बात तो समझो वो भी particular parties है पर particular parties के लिए भी एक नाफदर्ण है एक guideline है कि उसे क्या करना है और क्या भी करना है तो अगर internal democracy की बात करें किसी particular parties का तो particular parties internal democracy में ask date में completely failure है जो prominent leader है जो head है party के और जो एक whole member है उन्हीं के policies या agenda या programs develop होता है और उन्हीं का decision final decision होता है बट पर्टिकल parties का एक अपना जो ethic है वो है कि पर्टिक decisions के लिए पर्टिकल पार्टिक पार्टिक के अंदर एक election होगा चाहिए और जिते भी members है वो members के कि इस शेहमती लेड़ी आओ सकता है उसकी पार्टिक को और जो active members है वो रिजिस्कर रेंटेन होता है पर ते internal election का ही record रेंटेन होता है बट ऐसा आज के देट में कुछ भी नहीं होता है आज जो प्रॉंडेन रीडर है वो जो भी डिस्कर रेंटा होता है तो सिर्फ एनाउंस करते है और जैसे ही एनाउंस होता है और भी decision को भी policies political parties के लिए वो सीधा implement होता है उस party के members को या active members को या board members को वो चीज सही लग राया है या नहीं लग राया है इसकी थोड़ी में चीज़ था उस prominent leader को male leader को नहीं है जो सारे political parties का हिस्सा है इस सबसे दुर्भाद की इस्थिती है political parties का आज के डिप पर उसके बाद dynastic succession as you are looking at dynastic succession क्यों होता है बही डynastic succession सिस्थित तो मुनार्थिस सिस्थिम का पार्ट है कि पीता के बाद पूर्थ में राजा बनेगा चाहे उसमें योगता हो या ना हो तो इस सिस्थिम को को हमने अटा किया था इस सिस्थित तो फिर ये डाजी सिस्थित तो फिर ये डाजी सिस्थित सिस्थित ना स्या लिए पूर्था ये है प्यारे बच्चों कि परिवार बाद जो है तो पूर्टिकल सिस्थिम का बहुत ही एहन हिस्था बन चुका है आज आप देखो परिवार बाद की जर्ण दिखेगी आपरो कि सारा एक फैमिली से एक फैमिली का जो पूरी सिस्थिम है उसने ही आजादी के बाद इंडिया को रूल करते आया सबसे पहले जवार नेरो फिर लाज बादो सास्ती आया वह इस परिवार के नहीं ते उसके बाद इंड्रा गाधी आई पिर राजियू गाधी आई पिर सोन्या गाधी सोन्या गाधी अभी भी अभी भी बहुत जादा एक्टी रोल प्लेग कर लहीं है पॉल्टिया पार्टियू पर वो कभी भी पीएम नहीं बनी उसके बाद अभी राभू गाधी है तो यह इस बेंड इस एक्जान्पल है आप देश करते हो कि डानिशी से सिसर्स में ऐसा नहीं होना चाहिए डामोग्रसी में जो योक है वो इस एक्टर के माध्यों से चूंगे है और उसे मौकर मुना चाहिए बट जो में पीचर है मुनार्टी का उसकी जलत में होतो डामोग्रसी उसकी बार सबचे एहन चीज है कि growing role of money and muscles power पैसे के दम पे और physical force के दम पे free elections को influence किया जाता है पैसा बाटा जाता है और muscle power के इस्तमाल किया जाता है ताकि election को जीत सगे और भी political party है तो यह गलत है अगर किसी भी elections है अगर free and free elections can be contact नहीं हो रहा है तो लोगतन की आत्मा धायल होती है the spirit of democracy in jore इसलिए free and free elections can tap करदा यह तरवाना एक लोगतन सरकार के लिए अपिन आउज सकते हैं तो यह साली चीज़े और विदर पार्टेश को पर यह चैलेंज है जिसको रिमोग करना अनिवाद है झालेंग झालेंग